आज हम बात करेंगे इंडिया की पुलिस के द्वारा कौन-कौन सी वेपन्स यूज किए जाते हैं। इस वीडियो में हम पर्टिकुलरली फोकस करेंगे स्टेट पुलिस के ऊपर। आने वाले वीडियो में बात करेंगे सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस के बारे में। यूजुअली पुलिस फोर्सेस को फायर आर्म यूज करने के लिए परमिशन की ज़रूरत पड़ती है, पर अगर आप थोड़ी सी पुलिस फोर्सेस को गहराई से देखेंगे तो पुलिस फोर्सेस को आप दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। एक पुलिस फोर्सेस जिनको फायर आर्म यूज करने के लिए परमिशन की ज़रूरत पड़ती है, और दूसरे टाइप के जो पुलिस फोर्सेस होते हैं उसको आर्म पुलिस फोर्सेस कहा जाता है। उनके कुछ प्रोटोकॉल्स होते हैं, अगर उनको कोई थ्रेट महसूस होता है तो वो फायर आर्म यूज कर सकते हैं। उस कैटेगरी में आप चार टाइप के पुलिस ऑफिसर को रख सकते हैं। ये कोई कैटेगरी चार टाइप की नहीं है, मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए बोल रहा हूँ। एक कैटेगरी आ जाएगा आर्म्ड पुलिस, दूसरे इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्सेस, तीसरा स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप, चौथा माओइस्ट इंसर्जेंसी। तो ये जो चार टाइप के पुलिस हो गए, जो normal police officer and armed police and industrial security forces, इन तीनों फोर्सेस के पास जो गन्स होते हैं वो असॉल्ट राइफल के केस में, इनके केस में इंसास हो जाते हैं, और S L R and handgun जो पिस्तौल्स होते हैं। पर जो special operation group and Maoist insurgency है उनके पास स्पेशल वेपन्स होते हैं, जैसे एम पी फाइव हो गया, आपके स्नाइपर राइफल्स हो गए। मैं उसके बारे में बात करूंगा। तो मैं कहना ये चाहता हूँ कि जो, जो भी एडवांस वेपन्स पुलिस फोर्सेस के पास होते हैं वो सिर्फ special operation group and Maoist insurgency में जो पुलिस ऑफिसर्स होते हैं उनके पास ही वेपन्स अवेलेबल होता है। Normal police forces, industrial security forces and armed police forces के पास नॉर्मल वेपन्स होता है। असॉल्ट राइफल के केस में इंसास, पिस्तौल के केस में पिस्तौल मिलता है, रिवॉल्वर मिलता है। उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। अब हम बात करते हैं कि पुलिस फोर्सेस के द्वारा कौन-कौन सी वेपन्स यूज करते हैं। पहले नंबर पे आ जाता है रिवॉल्वर। जो सब इंस्पेक्टर लेवल के जो ऑफिसर्स होते हैं उनको रिवॉल्वर दिया जाता है और ये पुलिस फोर्सेस में एक स्टैंडर्ड इश्यू फायर आर्म है। दूसरे नंबर पर आता है पिस्तौल ऑटो नाइन एम वन है। ये मेड इन इंडिया है, ये इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के द्वारा भी यूज किया जाता है। ये जो पिस्तौल है इंस्पेक्टर लेवल में जो ऑफिसर्स होते हैं उनको दिया जाता है। ये इंडियन पुलिस फोर्सेस में एक स्टैंडर्ड इशू फायर आर्म है। उसके बाद आता है बेरेटा 92, ये मेड इन इटली है, ये भी एक स्टैंडर्ड इशू फायर आर्म है। ये भी इंस्पेक्टर लेवल के ऊपर के जो ऑफिसर्स होते हैं उनको दिया जाता है। चौथे नंबर पर आता है ग्लॉक 17, ये एक बहुत ही एडवांस पिस्तौल है, ये मेड इन ऑस्ट्रिया है। ये इंडिया के स्पेशल फोर्सेस के द्वारा, मीन्स इंडियन आर्मी के जो स्पेशल फोर्सेस हैं, पारा स्पेशल फोर्सेस मार्कोस, वो इसको यूज करते हैं। पुलिस फोर्सेस में जो आईपीएस ऑफिसर्स होते हैं उनके ऊपर के जितने भी ऑफिसर्स हैं उनको ग्लॉक 17 पिस्तौल दिया जाता है। ये एक स्टैंडर्ड इशू फायर आर्म है इंडियन पुलिस फोर्सेस में। उसके बाद आता है कॉर्नर शॉट वेपन, इसको मेनली पुलिस फोर्सेस की टैक्टिकल यूनिट यूज करते हैं। उसके बाद आता है ट्वेल्व बोर पी ए जी, ये एक शॉटगन है। इसको यूजुअली जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है एंड जो प्रिजन में जो भी पुलिस फोर्सेस सर्विस दे रहे हैं उनके द्वारा यूज किया जाता है। ये मेड इन इंडिया है, इसको आर्म्ड फोर्सेस के द्वारा भी यूज किया जाता है। उसके बाद आता है S F carbine two A one, इसको इंडिया यूक्रेन ने दोनों ने मिलकर बनाया है। इसको बहुत जल्दी जे वी पी सी जो मेड इन इंडिया राइफल है उसके द्वारा रिप्लेस कर दिया जाएगा।
उसके बाद आता है M P five. M P five एक एस एम जी है। इसको मेनली पुलिस के जो स्वाट टीम से, मतलब जो स्पेशल फोर्सेस में है, वो चाहे माओइस्ट इंसर्जेंसी के लिए हो, वो चाहे काउंटर इंसर्जेंसी के लिए हो, वो चाहे टैक्टिकल टीम हो, ये तीनों ही फोर्सेस के द्वारा इसको यूज किया जाता है। इसको Indian armed forces N S G commando भी यूज करते हैं। उसके बाद आता है M P nine. M P nine भी एम पी फाइव की तरह एक सब मशीन गन है। इसको भी पुलिस के स्वाट टीम से यूज करते हैं। ये मेड इन स्विट्जरलैंड है। उसके बाद आता है M four A one carbine. इसको इंडियन आर्म फोर्सेस के द्वारा भी यूज किया जाता है। ये मेड इन यूएस है। इसको mainly Mumbai police and Mizoram police use करती है काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन के लिए। उसके बाद आता है एस जी फाइव फाइव टू। ये कार्बाइन है। इसको मेनली मुंबई के जो फोर्स वन कमांडो है एंड पंजाब की जो पुलिस स्वाट है उसको यूज करते हैं। ये मेड इन स्विट्जरलैंड है। उसके बाद आता है अमोग कार्बाइन। अमोग एक मेड इन इंडिया कार्बाइन है। इसको ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड द्वारा ही डेवलप किया गया है इंडिजीनियसली। इसको मेनली मणिपुर एंड उत्तर प्रदेश के पुलिस के द्वारा यूज किया जाता है। उसके बाद आता है इंसास। जैसे कि आपको पता होगा इंसास इंडियन आर्म्ड फोर्सेस में स्टैंडर्ड इशू राइफल है एंड ये इंडिया की पुलिस फोर्सेस में भी ये एक स्टैंडर्ड इशू फायर आर्म है। उसके बाद आता है एक्सकैलिबर राइफल। इसको डीआरडीओ ने बनाया है। इसको mainly Manipur, Karnataka, Assam and West Bengal police के द्वारा यूज किया जाता है। उसके बाद आता है S L R. S L R made in UK है। इसको भी इंडियन पुलिस सर्विस से फेज आउट किया जा रहा है। जैसे कि आपको पता होगा कि इंडिया ए के टू जीरो थ्री अभी ऑर्डर किया है जो इंडिया के इंसास को रिप्लेस करेगा। वो जो INSAS rifle Indian arm forces phase out करेगी वो इंडियन पुलिस फोर्सेस के द्वारा ही यूज किया जाएगा एंड इंसास पुलिस फोर्सेस की अभी के लिए भी स्टैंडर्ड इशू राइफल है। उसके बाद आता है A K forty seven. A K forty seven की उनके पास अर्लियर वर्जन है कि अभी अपग्रेडेड वर्जन है, अभी तक उसके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है, पर इसको मेनली काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन में यूज किया जाता है। ए के फोर्टी सेवन का एक upgrade variant A K M, A K M को भी काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन के लिए ही यूज किया जाता है। ये जो दोनों राइफल है ये पुलिस फोर्सेस में बड़े नंबर पे नहीं है, ये लिमिटेड नंबर पे अवेलेबल है। उसके बाद आता है A K one zero three. A K one zero three को लिमिटेड नंबर पे ही यूज किया जाता है और ये काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन में ही यूज किया जाता है। उसके बाद आता है X ninety five. X ninety five mainly Punjab की जो स्वाट टीम है उनके द्वारा ही यूज किया जाता है काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन के लिए। अगर हम अभी एल एम जी के सेक्शन में आए तो इंसास एल एम जी यूज किया जाता है पुलिस फोर्सेस के द्वारा। उसके बाद एफ एन मिनी भी यूज करते हैं, ये पंजाब पुलिस के द्वारा ही यूज किया जाता है उनके स्वाट टीम के द्वारा। जो पंजाब की स्वाट टीम है उसको एन एस जी से ट्रेनिंग मिली है, तो इसलिए उनके पास बहुत सारे जो वेपन्स एन एस जी के पास है एंड पंजाब स्वाट टीम के पास है वो बहुत ज़्यादा कॉमन है। एफ एन मिनी को एन एस जी के द्वारा भी यूज किया जाता है। उसके बाद आता है नेगेव एन जी फाइव। ये इंडियन आर्म फोर्सेस में भी सर्विस में स्पेशल फोर्सेस के द्वारा यूज किया जाता है। यहाँ पे पंजाब के स्वाट टीम के द्वारा भी इसको यूज किया जाता है। ये मेड इन इसराइल है। H N K P S G one, ये एक स्नाइपर राइफल है। इसको मेनली आंध्र प्रदेश एंड तेलंगाना पुलिस के द्वारा यूज किया जाता है counter insurgency and Maoist operation के लिए। ये मेड इन जर्मनी है। ये जो राइफल है ये इंडियन आर्म फोर्सेस के सर्विस में भी है। उसके बाद आता है S S G sixty nine. S S G sixty nine को पुलिस के स्वाट टीम द्वारा यूज किया जाता है। ये मेड इन ऑस्ट्रिया है। इसका जो इफेक्टिव फायरिंग रेंज है वो एट हंड्रेड मीटर है।
इसको आईटीबीपी के सोल्जर के द्वारा भी यूज किया जाता है। उसके बाद आता है एम वन जीरो सेवन, ये यूएस ओरिजिन की ये एंटी मटेरियल राइफल है। हमने जो पिछले दो तीन राइफल की बात की वो एक स्नाइपर राइफल है, ये एंटी मटेरियल राइफल है। ये जो कार्ट्रिज यूज करता है ten point four into eighty three millimetre cartridge use करता है। इसको मुंबई पुलिस के फोर्स वन कमांडो के द्वारा ही यूज किया जाता है काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन के लिए। अगर इस वीडियो के कंक्लूजन में आए तो ये समझ में आता है कि normal police forces and armed police forces के पास कुछ लिमिटेड वेपन्स होते हैं। जो पुलिस फोर्सेस स्पेशल ऑपरेशन में इन्वॉल्व है उनके पास ये सारे वेपन्स अवेलेबल होते हैं। पुलिस के पास ये जो सारे वेपन्स हैं वो लिमिटेड नंबर पे ही होते हैं, वो कोई बड़े नंबर पे नहीं होते हैं। अगर आपका कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं उसका जरूर आंसर करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।